बस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत आर्टियो कॉंस्टेबल के बंद घर में लाखो का सामान और चांदी की मूर्ती चोरी कर चोर हुए फरार दरसल मेरत के रेलवर रोड थाना छेतर मधुबन का लोनी में आर्टियो में कॉंस्टेबल नीरच कुमार बत्रा अपने परिवार के साथ रहते हैं शुकरवार को उनके घर में लाखो की चोरी हो गई उनके बेटे ने बताया कि दादा की तब्यत खराब होने पर घर के लोग उनको अस्पताल लेकर गए थे और घर में ताला लगा हुआ था बाद में घरा कर देखा तो सारा सामान भी खरा हुआ था और पैसे जेवरात के साथ भगवान की चांदी की मूर्ती भी घर से गायब थी यह देखकर पीडित परिवार ने रेलवे रोड थाना में सूच न दी जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुँच कर आसपास और घर में लगे सीसी टीवी के अधार पर जांच शुरू की कैमरे की फुटेज में तीन युवक बाइक पर आते हैं जिसमें से एक युवक बंद घर के अंदर घुसता है और कुछ समय बाद सामान लेकर बाहर निकलता है और तीनों फरार हो जाते हैं सीसी टीवी के अधार पर पुलिस मामली की जांच कर रही है तोडक का इसने पढ़ा था गोल्ड केश वगयरा एक बैक पढ़ाता है उसने भी पढ़ाता है वह बैक भी लेगए यहां पर लड़ो गपाल चांदी के लक्षमी जी वाकि जो चढ़ानी मोणांगा थोड़ा बहत होता है अब वह जो पढ़ा ही होता है इस खबर में फिल हाल इतना ही आप देखते हैं ये फस्ट बाइट टिवी